तो कैसे हैं आप लोग देखें अभी हमने आपको पीछे कुछ वीडियो में पैकिंग मशिन्स चलाने का पूरा टिप एंट्रिक्स दे रहे हैं इस वीडियो में बताएंगे कि अगर कैमरा स्लाइड से और पिछ गेर जो आपका पाउच का लेंध होता है वो सब सेट करने के आपको किन चीजों पर फोकस करना है आइए बिना किसी दरी के स्टार्ट करते हैं हराज बताओ दो चीजे तो हमने बदल के देख लिया था जी मतलब एक तो पीछगर बदल लिया था दूसरा कैमरे को आगे पीछे करके सेट करके देख लिया था तीसरी वज़े बताई कि अगर आई-मार्क नहीं चलता है तो हमें क्या चीज पर ध्यान देना चाहिए कि सबसे पहले जो हमने बताया उसकी अलाबा यह दो सेंसर है ठीक है यह सेंस होता है तो इसको पैनल को कमाइंड देता है यह पैनल है अपना फोटो एलेक्टिक पैनल ठीक है यह जब सेंस इसको कमाइंड देगा तो इसमें एक रिवर्स फॉरवर्ड मोटर लगी हुए है इधर आये वह पाउच को उतना खैस देगा नीच है यह दिखा भाई पीछे से यह देखिए यह रिवस फॉरवर्ड दोर नो साइट चलता है मोटर साइए इसका बटन दबाए रिवस फॉ अगर इसमें सेंसर बंद हो जाता है जी एक सेंसर बंद हो जाएगा तो पूरी तरीके से कैमरा भी ठीक चल रहा होगा जब भी यह सेंस तरीके से पूरी लेंद नहीं निकाले आगा तो कि यह कैमरा सेंस करने के लिए पहले यहां सेंस करना पड़ता है तब जाके यह काम कर अगर इसका कोई वायर लूज हो जाता है तो उस वायर को कहां से ठीक कर सकते है तो यह पैनल लगा हुआ है पीछे से अपना कबर खोलते हैं यह जो कबरिंग है पॉस कर दो इसमें कौन सा है इसका अई करो सेंसर का चल रहा है देखिये यह शेंसर यह दो नीली तार है दो बलेक हैं यह शायड में यह ब्राउन है इस तरीके से अगर इसमें से कोई चिवी तार अगर निकल जाती है तो यह शेंसर काम नहीं करेगा तो अपना मोटर को यह रिवस फॉरवर्ड नहीं करेगा तो यहां से बाइर चेक कर सकते हैं ठीक है यह ट्र सब्सक्राइब तो यहां से चेक कर सकते हैं इसके अलावा एक चीज और होता है जो बहुत छोटी चीज और वो सेंसर अगर थोड़ा उपर नीचे हो जाता है तो भी सेंसर ने करता है और वह भी करके दिखाई आगे से देखाऊ आगे लिए अगर दिखाऊ है यह हमारा सेंसर है कि यह केम मता हुआ है अगर यह हमारा जैसे इस अगर लूज हो जाता है और अगर यह तोड़ा से तो देखिए इस तरीके से अगर यहां कराने के लिए यह चीज होना चाहिए है यह हमारा होता है जब यह सही काम करता है तो यह थे देखिए दो-तीन चीजे थी यह जो मोटी-मोटी चीजे थी किस तरहिके से आप हमारे सेंसर लगे होते हैं उसकी सेटिंग बदलके पीछे से वायर अगर आप को इस पैनल का वीडियो चाहिए कि हमें कैसे वायरिंग करनी है पैनल में कहां से कौन से अब क्या सा रिस्पॉंस आता है इन वीडियो का उसके हिसाब से आगे काम करेंगे हम लोग कितने लोग फायदा उठा रहे हैं इसके बाद भी जिनसे काम नहीं और बार बार बोल रहा ह अपने प्रॉब्लम का समधान निका लिए तो मिलेंगे फिर ऐसे किसी दबता के लिए अल्लापीस